हेलो दोस्तो मेरे चैनल ग्रीन आक्सिजन में आपका स्वागत है आज मैं डायन्थस के पौधे में ज्यादा फूल कैसे पाएं ये जानकरी शेयर कर रहे हूं दायन्थस के पौधे से तो हम सब भी परीचित हैं। ये बहुत खुब सूरर फूलो वाला पौधा है। बहुत सारे रंगों में पौधा मिलता है। बैसे नृस्टरी में आपको ये पौधा सर्दियों में देखने में आता है लेकिन इसके पौधे साल भर रुक रुक कर तो पूरे गुच्चे को अलग कर लेना चाहिए, देखे इस गुच्चे के सबी फूल खिल चुके हैं, तो इसको थोड़ा नीचे से काट कर पूरा गुच्चा अलग कर देंगे, क्योंकि फूल खिलने के बाद इसमें बीज बनने लगता है, जिससे पौधा जल्दी समाप्त हो जाता है, तो बीज बनने की प्रिक्रिया को हमने रोग देना चाहिए, दूसरा इसकी गुड़ाई 15-15 दिनों के अंतराल में जब इसकी मिट्टी सक्त लगे तो करने चाहिए, इस तरह से हलके हलकी गुड़ाई करते रहना चाहिए, फूल खिलने पर इसको 15-15 दिन में लिक्विट फर्टिलाइजर दें, अगर आपके डायन्थस में तब भी फूल ना आने की समस्या हो रही है, तो खात की वज़े से सॉयल का एसिडिक हो जाना है, इस समस्या के समाधान के लिए चूने का पानी जो कि किसी भी पान की दुक इस चौक का घोल बना कर पौधे को देने से भी फूल आने लगते हैं, तो दोस्तों अगर आपका पौधा भी कम फूल दे रहा है या बिलकुल फूल नहीं दे रहा है, तो आप भी इन तरीकों को आजमाएं और अपने डायन्थस के पौधे में धेरो फूल पाएं, तो दो आप कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दवाना ना भूलें, थैंक्स फ़र वाचिंग